पश्चिमी सिंहभूम के उपायुक्त अनन्य मित्तल ने आज Chaibasa मुक्तिधाम परिसर का निरीक्षण किया। उन्होंने कोविड 19 से संक्रमित व्यक्तियों के शव के दाह संस्कार के लिए की गई व्यवस्था और सामग्री की उपलब्धता के बारे में जानकारी ली। उपायुक्त ने साफ सफाई और सैनिटाइजेशन के बारे में भी जानकारी ली। निरीक्षण के दौरान उपायुक्त के साथ Chaibasa अनुमंडल पदाधिकारी शशीन्द्र कुमार बड़ाइक, नगर परिषद के कार्यपालक पदाधिकारी अभय कुमार झा, सिटी मैनेजर ज्योति कुंज भी उपस्थित रहे। निरीक्षण के दौरान उपायुक्त द्वारा कोविड 19 संक्रमित व्यक्तियों के शव के दाह संस्कार हेतु वहां किए गए व्यवस्थाओं एवं सामग्री की उपलब्धता, साफ सफाई आदि से संबंधित जानकारी ली गई। उपायुक्त के द्वारा उपस्थित पदाधिकारियों को वायरस संक्रमित व्यक्तियों के दाह संस्कार से संबंधित निर्गत सभी अनुदेशों का अंशरंश अनुपालन सुनिश्चित करने, नियमित रूप से समस्त परिसर एवं इसके आसपास के क्षेत्रों में सैनिटाइजेशन का कार्य करने को कहा गया।
यहाँ पर कोविड से संबंधी जो भी जिनकी भी मृत्यु होती है उनकी यहाँ पर क्रियाक्रम किया जाता है तो उसी के लिए हम लोग यहाँ पर विजिट किए हैं। यही देखना चाह रहे थे कि यहाँ पर सैनिटाइजेशन की व्यवस्था क्या है, किस तरीके से उनका क्रियाक्रम किया जाता है, पर्याप्त मात्रा में सामग्री अवेलेबल है या नहीं और साइनेजेस प्रॉपर है या नहीं, तो इसी के लिए।
उपायुक्त अनन्य मित्तल के निर्देश पर कालाबाजारी एवं मुनाफे रोकने के उद्देश्य से गठित उड़न दस्ता टीम द्वारा Chaibasa एवं चक्रधरपुर क्षेत्र में संचालित प्रतिष्ठानों, दुकानों, जन वितरण की दुकानों का जाँच किया गया। दुकानों में उपलब्ध स्टॉक का अवलोकन करते हुए सामग्री को वर्तमान में बेचे जा रहे मूल्य की जानकारी ली गई एवं इससे संबंधित सूचना पट्ट दुकान के आगे अधिष्ठापित करने हेतु निर्देशित किया गया। उपायुक्त ने बताया कि वर्तमान समय में कोरोना वायरस संक्रमण से बचाव एवं इसकी रोकथाम हेतु सरकार के निर्देश पर लागू स्वास्थ्य सुरक्षा सप्ताह के अंतर्गत जिले में कुछ पाबंदियाँ लागू की गई हैं, जिसके कारण आम उपभोक्ताओं द्वारा घबराहट में अत्यधिक सामग्री की खरीद को दृष्टिगत रखते हुए जिला प्रखंड स्तरीय उड़नदस्ता टीम का गठन किया गया है। उन्होंने बताया कि जिले में उपभोक्ता हित संरक्षण के उद्देश्य से समस्त जिले में गठित टीम के द्वारा प्रतिदिन दुकानों एवं प्रतिष्ठानों का औचक निरीक्षण करते हुए आपूर्ति संरचना को सुचारू बनाए रखने का कार्य संपादित हो रहा है। गर्मी के इस दौर में अपनी ड्यूटी निभा रहे पुलिसकर्मियों की मदद के लिए मारवाड़ी युवा मंच जागृति शाखा आगे आई है। जागृति शाखा के अध्यक्ष श्वेता जालान, उपाध्यक्ष पूनम सराफ और कोषाध्यक्ष विनीता सराफ सहित अन्य सदस्यों ने शहर के विभिन्न चौक चौराहों पर ड्यूटी पर तैनात महिला और पुरुष पुलिस कर्मियों के बीच सत्तू, बिस्किट, ड्रिंक्स, सैनिटाइजर, मास्क और टॉफी का वितरण किया है।
विधानसभा चुनाव के बाद बंगाल में जारी हिंसा और भाजपा कार्यकर्ताओं की हत्या का आज भाजपा के लोगों ने फेसबुक और ट्विटर के माध्यम से विरोध जताया। भारतीय जनता युवा मोर्चा के जिला अध्यक्ष चंदन झा ने भी वर्चुअल विरोध जताया। पश्चिमी सिंहभूम में कोरोना संक्रमण के सिलसिला लगातार जारी है। चार मई को ज़िले में दो सौ इक्यावन व्यक्ति संक्रमित पाए गए। इस तरह से ज़िले में संक्रमित होने वाले कुल व्यक्तियों की संख्या 8670 पहुँच गई है। मंगलवार को कोरोना संक्रमित दो व्यक्तियों की मौत हो गई। ज़िले में अब तक कोरोना के कारण 88 व्यक्ति अपनी जान गंवा चुके हैं। यहाँ एक्टिव केस की संख्या 1348 है। मंगलवार को 214 व्यक्तियों को स्वस्थ होने के बाद डिस्चार्ज कर दिया गया। कोविड 19 संक्रमण की रोकथाम के लिए राज्य सरकार द्वारा जारी दिशा निर्देशों का अनुपालन कराने के लिए जिला पुलिस की ओर से लगातार कोशिश की जा रही है। सरकार के आदेश का उल्लंघन करते पकड़े गए 132 व्यक्तियों से आज अड़तालीस हजार आठ सौ रुपये का जुर्माना वसूल किया गया। झारखंड सरकार ने कोरोना संक्रमण की बढ़ती रफ्तार को देखते हुए लॉकडाउन को एक बार फिर आगे बढ़ा दिया है। हालाँकि इसे स्वास्थ्य सुरक्षा सप्ताह का नाम दिया जा रहा है। 22 अप्रैल से शुरू हुए स्वास्थ्य सुरक्षा सप्ताह को 29 अप्रैल को फिर आगे बढ़ा दिया गया था। आज 5 मई है। 6 मई की सुबह 6 बजे तक स्वास्थ्य सुरक्षा सप्ताह समाप्त हो रहा था। अब सरकार ने तीसरी बार स्वास्थ्य सुरक्षा सप्ताह को आगे बढ़ाने का निर्णय लिया है, यानी 13 मई की सुबह 6 बजे तक झारखंड में लॉकडाउन रहेगा।